Gulmarg की इन हसीन तस्वीरों को देखिए, इसे यूं ही धरती का जन्नत नहीं कहा जाता। जहां तक आपकी नजर जाएगी दूर दूर तक बर्फ ही बर्फ दिखाई देगा। गुलमर्ग की पहचान ही इस खूबसूरत बर्फबारी की वजह से है, लेकिन आजकल यही बर्फबारी जम्मू कश्मीर में प्रशासन के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। एक तो घाटी में पच्चीस जनवरी तक बर्फबारी का अनुमान है, दूसरा ये कि यहाँ कई जगहों पर एवलांच की चेतावनी जारी की गई है।
और हिमाचल प्रदेश के कई इलाकों में बर्फबारी के बाद अब एवलांच का डर सताने लगा है।
कुछ जगह से एवलांच की तस्वीरें भी सामने आई है। तीस सेकंड में देखिए रिपोर्ट।
ये तस्वीरें हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति की हैं। लाहौल स्पीति के ठोलंग गांव की इस तस्वीर को देखकर एक बार हर कोई दहशत में आ जाए। पहाड़ से अचानक गिरती बर्फ की परत से कोई भी बड़ा हादसा हो सकता था। वो तो
अचार सिर्फ खाने के लिए ही नहीं है, कमाने के लिए भी है। ये अचार के बिजनेस करके महीने के पांच लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
गनीमत रही कि एवलांच के वक्त आसपास के इलाके में कोई नहीं था। हिमाचल में एक तरफ एवलांच से लोग परेशान हैं तो दूसरी तरफ पर्यटकों के लिए जश्न का माहौल है। हिमाचल के सिरमौर में बर्फबारी के बाद कई तीर्थ स्थल सफेद चादरों से ढक गए हैं। जिले के ऊंचाई वाले क्षेत्रों हरिपुर धार, नोहराधार आदि क्षेत्रों में बर्फ का लुत्फ लेने के लिए पर्यटक पहुंच रहे हैं।
जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में भूस्खलन की एक भयानक तस्वीर सामने आई है,
यहां अचानक पहाड़ से बड़े बड़े पत्थर गिरने से लोगों में दहशत मच गई। तीस सेकंड में देखिए रिपोर्ट।
भूस्खलन की ये घटना रामबन के पंथयाल इलाके में हुई। पहाड़ दरके तो ऊंची पहाड़ी से सैकड़ों पत्थर एक साथ सड़क पर बरसने लगे, जिसे देखकर लोगों में अफरा तफरी मच गई। पहाड़ों से पत्थरों की बारिश के कारण पंथयाल इलाके में चारों तरफ धूल का गुबार फैल गया। धूल के कारण लोग ठीक से देख भी नहीं पा रहे थे। भूस्खलन के बीच राहत की बात यह रही कि जैसे ही घटना की जानकारी प्रशासन को लगी, प्रशासन की टीम तुरंत मौके पर पहुंची और सबसे पहले भूस्खलन वाली जगह से ट्रैफिक को रोककर गाड़ियों को पीछे हटाया।
उत्तर भारत में कई दिनों से शीतलहर और कोहरे की चपेट से लोग परेशान हैं।
जिसमें शनिवार को कमी देखी गई। दिल्ली में शनिवार का दिन दो साल में सबसे गर्म रहा। देखिए रिपोर्ट।
दिल्ली समेत जो उत्तर भारत बीते कई दिनों से शीतलहर और कोहरे की चपेट में था, वहां अचानक धूप निकलने के साथ साथ गर्मी भी बढ़ने लगी है। शनिवार को अधिकतम तापमान सामान्य से दो डिग्री अधिक तेईस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। दो हज़ार बीस के बाद जनवरी का सबसे गर्म दिन था। मध्य भारत में भी मौसम विभाग ने तापमान बढ़ने का अलर्ट जारी किया है। साथ ही मौसम विभाग ने दिल्ली में बारिश का अलर्ट जारी किया है। मध्य प्रदेश के रीवा, जबलपुर और आसपास के इलाकों में भी बारिश हो सकती है।
वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर पाकिस्तान में भी दिख रहा है।
गिलगिट बाल्टिस्तान में इन दिनों जबरदस्त बर्फबारी से जिंदगी थम सी गई है। तीस सेकंड में खबर दिखाते हैं।
पहाड़ों पर बरस रही ये सफेद आफत इन दिनों पाकिस्तान के लिए भी मुसीबत बन गई है। खासकर गिलगित बाल्टिस्तान के कई इलाके तेज बर्फबारी की चपेट में हैं। कई इलाकों में इतनी ज्यादा बर्फबारी हुई है कि लोग घरों में ही कैद रह गए हैं, तो कुछ बर्फ के बीच ही अपनी जिंदगी बचाने के लिए जूझ रहे हैं। गिलगित बाल्टिस्तान के अस्तोर में तो इतनी बर्फ पड़ी है कि लोगों तक पहुंचने वाली पानी की सप्लाई तक जम गई है। हालात ऐसे हैं कि लोगों को काफी दूर से पानी लेकर आना पड़ रहा है। पाकिस्तानी मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर बलूचिस्तान में पच्चीस जनवरी तक तेज बर्फबारी की उम्मीद है।
अल्बानिया के लोगों पर बारिश और बर्फबारी की दोहरी मार पड़ रही है।
तीस सेकंड में देखिए पूरी रिपोर्ट।
तस्वीरें अल्बानिया की है। यहां रह रहे लोगों पर बारिश और बर्फबारी की दोहरी मार पड़ी है। यहां बर्फबारी और भारी बारिश के बाद कई इलाकों में बाढ़ आ गई है। सड़कों पर कई कई फीट तक पानी भरा हुआ है। इलाके में बिजली और पानी की आपूर्ति काट दी गई है। भारी बारिश के चलते लोगों को ग्रामीण अल्बानिया के कुछ हिस्सों को खाली करने पर मजबूर होना पड़ा है। पूर्वी अल्बानिया में भारी बर्फबारी हुई है। यहाँ दस इंच तक बर्फबारी के बाद कई रास्ते बंद कर दिए गए हैं। सड़कों पर केवल भारी वाहनों को चलने की इजाजत दी गई है।
छत्तीसगढ़ के भिलाई में एक लड़का लड़की की बाइक पर रोमांस करने की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हैं।
सिर्फ तीस सेकंड में देखिए पूरी खबर क्या है।
छत्तीसगढ़ के भिलाई की ये तस्वीरें टॉक ऑफ the town बन गई हैं। तस्वीर से आपको अंदाजा होगा कि बाइक सवार दोनों लोगों को रोमांस के सामने ना अपनी जान की परवाह है, ना ही कानून का डर। वायरल वीडियो की चाहत में सड़क पर स्टंट करने की सनक दोनों पर हावी है। लड़का और लड़की बिना नंबर के गाड़ी पर स्टंट दिखा रहे थे और उनके दोस्त इस दौरान वीडियो बना रहे थे। भिलाई की सड़कों पर इस तरह लड़के और लड़की को जिसने भी रोमांस करते देखा हैरान रह गया। हालांकि पुलिस की ओर से अभी तक इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं की गई है।
और बिहार में एक बार फिर से सुशासन के दावों की पोल खुल गई है,
जहां दो महिला सिपाही एक बुजुर्ग पर दनादन लाठियां बरसाती दिखी। क्या है पूरी खबर, देखिए तीस सेकंड में।
पुलिस की छवि को दागदार करती ये तस्वीरें बिहार के कैमूर की हैं, जहां दो महिला सिपाही एक बुजुर्ग टीचर पर दनादन लाठियां बरसा रही हैं। बताया जा रहा है कि सड़क पर लगे जाम को हटाने के दौरान महिला सिपाहियों ने बुजुर्ग टीचर को अपनी साइकिल हटाने को कहा। साइकिल हटाने में देरी होने पर महिला सिपाहियों का गुस्सा फूट पड़ा और उन्होंने बुजुर्ग टीचर पर डंडे बरसाने शुरू कर दिए। वीडियो वायरल हुआ तो पुलिस हरकत में आई और मामले को पुलिस की छवि धूमिल करने वाला बताकर आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई का भरोसा दिया।
यू पी के नोएडा में गाड़ी से स्टंट करने से रोकने को लेकर दो पक्ष भिड़ गए।
दो पक्ष एक दूसरे पर कुर्सियां फेंकते, लोहे की रॉड से हमला करते भी नजर आए। तीस सेकंड में खबर देखिए।
मारपीट की ये तस्वीरें नोएडा के सेक्टर छियालीस इलाके की हैं। दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई। दोनों पक्ष एक दूसरे पर कुर्सियां फेंकते और लोहे की रॉड से हमला करते नजर आए। बताया जा रहा है कि सेक्टर छियालीस की मार्केट में कार से स्टंट करने से रोकने पर कार सवार लोगों और स्थानीय दुकानदारों में हुई कहासुनी मारपीट में बदल गई। कार सवार लोगों ने दुकान में घुसकर तोड़फोड़ शुरू कर दी। दोनों पक्ष एक दूसरे पर कुर्सियां फेंकने लगे और लोहे की रॉड बरसाने लगे। मारपीट के बाद दोनों पक्ष की तरफ से पुलिस में शिकायत दर्ज कराई गई है।
यू पी के बुलंदशहर में मामूली विवाद को लेकर छात्रों के दो पक्षों में जमकर मारपिटाई हुई है।
तीस सेकंड में देखिए पूरी खबर।
यू पी पुलिस के गश्त करने की ये तस्वीरें यू पी के बुलंदशहर की है, जहां छात्रों के दो गुटों में मारपीट के बाद इलाके में तनाव के हालात पैदा हो गए हैं। बताया जा रहा है कि विवाद की शुरुआत सिकंदराबाद के जे एस कॉलेज में हुई थी, जहां दो समुदाय के छात्रों के बीच झड़प हुई थी। एक पक्ष ने बाहर से लोगों को बुलाकर दूसरे पक्ष के साथ मारपीट की, जिसमें कई लोग घायल हो गए। आरोप है कि एक पक्ष ने अस्पताल जाकर भी घायलों पर हमला बोला। घटना के बाद इलाके में तनाव का माहौल है। मौके पर भारी संख्या में पुलिस बल तैनात है।
यू पी के कौशाम्बी में जमीन विवाद को लेकर दो पक्ष आमने सामने आ गए,
एक महिला और उसकी बेटी की पिटाई भी कर दी गई है। तीस सेकंड में रिपोर्ट दिखाते हैं।
मारपीट की ये तस्वीरें यू पी के कौशाम्बी जिले की हैं, जहां पर कुछ दबंग एक महिला और उसकी बेटी को लाठी डंडे से पिटाई कर रहे हैं। मामला जमीन विवाद को लेकर बताया जा रहा है। दबंगों ने महिला और बेटी को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। आरोप है कि दबंगों ने महिला के रिश्तेदार की बाइक छीन ली और उसके पचास हजार रुपए भी लूट लिए। घायल महिला और बेटी को जब अस्पताल ले जाया जा रहा था, तब भी दबंग बाइक से उनका पीछा करते रहे और एम्बुलेंस को रोकते नजर आए। घटना की जानकारी मिलने पर पहुंची पुलिस ने आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है।
पश्चिम बंगाल के दक्षिण चौबीस परगना में इंडियन सेकुलर फ्रंट और टी एम सी कार्यकर्ता भिड़ गए।
जिसके बाद जमकर पत्थरबाजी और आगजनी हुई। तीस सेकंड में देखिए रिपोर्ट।
हिंसक झड़प की ये तस्वीरें कोलकाता के दक्षिण चौबीस परगना की हैं, जहां इंडियन सेकुलर फ्रंट और टी एम सी के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। I S F के स्थापना दिवस के समारोह के दौरान हुई हिंसा में जमकर पत्थरबाजी और आगजनी हुई। टी एम सी ने I S F के कार्यकर्ताओं पर उनके दो दफ्तरों में बम फेंकने का आरोप लगाया। हिंसा के दौरान दुकानों से लेकर वाहनों में जमकर तोड़फोड़ की गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को काबू करने के लिए लाठीचार्ज किया और आंसू गैस के गोले छोड़े गए। हिंसा में I S F और टी एम सी के कई कार्यकर्ता घायल हुए हैं।
जम्मू कश्मीर के नरवाल इलाके में हुए दो ब्लास्ट में नौ लोग घायल हो गए हैं।
यह आतंकी हमला है या कुछ और, पूरी खबर देखिए तीस सेकंड में।
जम्मू का नरवाल इलाका शनिवार को दो धमाकों से दहल गया। तीस मिनट के भीतर पहले एक एस यू वी और फिर कार में दो धमाके हुए। पहला धमाका रिपेयर के लिए लाई गई एस यू वी में हुआ। धमाकों के बाद पूरे इलाके में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। उपराज्यपाल ने धमाकों की निंदा करते हुए पूरी घटना की जांच के आदेश दिए हैं। घायलों को पचास हजार रुपए की आर्थिक मदद देने को कहा गया है। गणतंत्र दिवस और राहुल गांधी की रैली के चलते इन दिनों पूरे इलाके में सुरक्षा कड़ी है। बावजूद इसके दो धमाकों का होना बड़ी साजिश की ओर इशारा कर रहा है।
अचार सिर्फ खाने के लिए ही नहीं है, कमाने के लिए भी है। ये अचार के बिजनेस करके महीने के पांच लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।